हुई वर्सब गाइस विलकम डू मैई चैनल इस वीडी мож मैं आपको दे हूँ कॉंचेप्ड मिक्स्ट फ्रेक्शन का इससे पहले आपको यह पताऊना जाए यह fraction क्या होती है हमारे पास यह है एक fraction ठीक है यह भी fraction है यह fraction है यह fraction होती है इसके two parts होते है numerator, denominator उपर वाले को हम numerator कहते हैं नीच वाले को हम denominator कहते हैं ठीक है इसमें two numerator है seven denominator है इसी तरह ये भी एक fraction और ये सारी fractions होती है ठीक है और इससे पहले मैं previous video में proper और improper fraction को concept दे चुकी हूँ proper fractions कौन सी होती है ऐसी fractions जिनका numerator मतलब जो उपर वाला है वो छोटा होता है as compared to denominator ऐसा ही है 1 छोटा होता है 4 से 2 छोटा होता है 5 से 7 छोटा है 8 से तो ये सारी कौन सी fractions है proper fractions ऐसी fractions जिनका numerator चोटा होता है as compared to denominator उनको हम proper fractions कहते हैं ठीक है और ऐसी fractions जिनका numerator या तो equal होगा denominator के जैसे 4 by 4 है equal है न numerator और denominator दोनों equal है ठीक है ऐसी fraction जिनका numerator denominator के equal होगा या greater होगा ऐसा ही है 5 बढ़ा है 4 से 8 बढ़ा है 3 से तो ऐसी fractions को हम improper fractions कहेंगी है जिनका numerator जो है denominator किया तो equal होगा या तो बड़ाई ही होगा तो ऐसी fractions को हम improper fractions कहती हैं अब आज है mixed fraction की तरफ ठीक है मैं mixed fraction से पहले इसलिए आपको fraction और proper improper fractions का पताया ताक कि आपको पहले उनका पता हो फिर mixed fraction का आपको clear होज़ेगा 2 one by 2 ठीक है यह एक whole number परन जाए तो हमारे पास बनती कैसे है whole number और proper fraction से यह proper fraction है यह whole number है ठीक है यह whole number यह proper fraction है proper we wonder क्षिमे हमने अब्होर क्या पढ़ा है कि numerator की value कम होती है as compared to denominator तो ऐसा यह one जोटा है two से ठीक है तो यह हमारे पास एक Mixed Fraction बन गई है ये whole number है और ये हमारे पास कौन सी fraction है proper इसी तरह देखा जाए तो ये बताएं किया है हमारे पास ये भी एक mix fraction है ठीक है ये whole number है और ये हमारे पास proper fraction है proper fraction में क्या पढ़ा है भी कि numerator की value का मोती है as compared to denominator ये भी देख लें आपको clear हो जाएगा कि ये whole number है हमारे पास ये numerator है और ये denominator है और ये पूरी एक fraction जो बनी हुई है ये कौन सी है ये वली जो fraction है ठीक है ये हमारे पास क्या है proper fraction numerator चोटा है as compared to denominator और ये जो पूरी है ये हमारे पास क्या है mix fraction ठीक है मिक्स फ्रेक्शन को concept समझा गया होगा आपको वीडियो अच्छे लगए तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें